Welcome to Shobha's boutique corner friends. तो आपके पास इस तरह की कतरन अक्सर बच जाती होगी, लाइक जब भी आप कोई कुर्ता या फिर ब्लाउज़ वगैरह सिलते हो। तो चलिए इन कतरनों से आज हम एक बहुत ही प्यारा cushion cover बनाने वाले हैं। तो वीडियो को हम जल्दी से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन का cushion cover बनाने वाले हैं। तो जब हम सिक्सटीन को फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा फोर इंचेस आएगा, यानी हमको फोर इंटू फोर इंचेस के टोटल सिक्सटीन पीसेस चाहिए होंगे। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से आप एक बार मेज़रमेंट देख सकते हैं इसमें सारा। चलिए इसको हम फैब्रिक पे काट के बताते हैं। तो फैब्रिक पे हमको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है दोनों साइड से, यानी हमको फाइव इंटू फाइव का फैब्रिक लेना है टोटल। तो इस तरह हम निशान लगा के एक चौकोर कपड़ा काट लेंगे। तो इसकी चौड़ाई और लंबाई दोनों पाँच पाँच इंच है। चलिए इसको हम कट कर लेते हैं। तो ऐसे सेम आपको सिक्सटीन पीसेस काट लेने हैं। यहाँ पे मैंने टोटल सिक्सटीन पीस कट कर लिए हैं और यहाँ पे मैंने एट कलर्स लिया है और हर कलर का मैंने दो पीस लिए हैं। तो चलिए एक बार हम इनको जमा लेते हैं कि हम इनको सिलना कैसे है। तो देखिए अंदर की साइड मैंने इन दो कलरों को अपोजिट साइड में रखा है और बाकी कलर्स को मैंने इस तरह साइड में रख दिया। तो मैं इसी तरह से इनको सिलने वाली हूँ। तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कपड़ा लेकर उसको अपने अकॉर्डिंग जमा सकते हैं। तो इसके बाद हमको इस तरह का फॉर्म चाहिए रहेगा। तो इस फॉर्म की जो लंबाई है वो साढ़े सत्रह इंच है और इसकी चौड़ाई भी साढ़े सत्रह इंच है। और सेम साइज़ का हमने इसमें एक फैब्रिक अलग से लिया है जो आपका अंदर अस्तर का काम करेगा। उसके बाद हमें हमारे cushion cover का बैक साइड का कपड़ा लेना है। तो मैंने ब्लैक कलर का लिया है और इसका एक साइड से लंबाई हमने ढाई इंच ज़्यादा रखी है, यानी कि इसकी टोटल लंबाई बीस इंच है। और आप इसमें कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो बैक साइड में। इसके बाद आपको इस तरह की एक चेन लेना है इसमें, और आप पतली वाली चेन का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब हम इसको सिलना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने जो हमारे सेंटर के ब्लैक और येलो फैब्रिक थे इनको हम इस तरह से रख के एक साइड से सिलाई डाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको दोनों पीसेस रेडी कर लेना है। अब देखिए इनको मैंने अपोजिट रखा था, यानी ब्लैक के अपोजिट में येलो था और येलो के में ब्लैक। तो हम इसमें भी इस तरह इसको जोड़ लेंगे और इस तरह जोड़ें आप कि इनके जॉइंट एक दूसरे से एकदम टच हो।
तो आपको पिक्चर में दिख रहा होगा हमने साइड में पिंक और ग्रीन कपड़े का यूज़ किया है। तो सबसे पहले हम पिंक और ग्रीन को एक दूसरे के साथ जोड़ लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे दोनों पीसेस को रेडी कर लिया है। अब देखिए अब येलो के पास में हमारा पिंक लगा था और ब्लैक के पास में ग्रीन, तो इसको हम एक बार इस तरह से जोड़ लेंगे। देखिए इसको जोड़ने के बाद ये यहाँ से अंदर से फोर इंचेस बच रहा है और इसके बाद हम इसके जो दूसरा साइड है उसमें भी इसी तरह से हम इसको जोड़ लेंगे। देखिए दोनों साइड से जोड़ने के बाद ये कुछ ऐसा लग रहा है।
तो चलिए अब हम इसकी साइड वाली लाइन भी रेडी कर लेते हैं। तो देखिए येलो के साथ हमने रेड रेड के साथ ब्लू और ब्लू के साथ हमने ब्राउन को रखा था। तो सबसे पहले हम रेड को येलो में जोड़ लेंगे, फिर रेड को हम ब्लू में जोड़ लेंगे और हम इस ब्लू फैब्रिक को ब्राउन में जोड़ लेंगे। तो देखिए सारे जॉइंट करने के बाद इस तरह लगेगा। अब इसको हमें इस तरह से रखकर एक दूसरे से हमें जॉइंट में लाने हैं बीच वाले और हमें इस तरह से सिलाई डाल लेना है। तो सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड का भी कपड़ा जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए सेम पिक्चर जैसा हमने इसको जोड़ लिया है। अब देखिए आप इसके अंदर के कपड़ों को नापेंगे तो ये चार चार इंच के ही बच रहे हैं सारे। और इसकी टोटल लंबाई देखिए यहाँ पे हमारी सत्रह इंच और यहाँ से भी सत्रह इंच बच रही है। तो ये एक इंच इसलिए एक्स्ट्रा है क्योंकि ये साइड में भी दबेंगे अभी। इसके बाद हमें हमारा फॉर्म लेना है और जो हमने अस्तर का कपड़ा लिया था उसको लेना है और इस तरह से हमें एक दूसरे से इनको ज्वाइन कर लेना है एकदम कॉर्नर से सिलाई डालकर। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसमें सिलाई डाल ली है। इसके बाद हमें मेन कपड़ा लेना है जो हमने रेडी किया था, इसको भी हम कॉर्नर से एक बार इसमें जोड़ लेंगे इस तरह से। तो देखिए हमने इसको चारों साइड से अच्छे से जोड़ लिया है। अभी हमको इसमें ऊपर से सिलाई डालनी है, लेकिन ऊपर से हम सिलाई ऐसे नहीं डालेंगे। इसके लिए हम इस तरह की गोटा पट्टी का यूज़ कर रहे हैं। तो हम इस तरह से इसमें सिलाई डालेंगे तो हमारे अंदर से फॉर्म भी दब जाएगी और हमारे जॉइंट्स भी नहीं दिखेंगे। तो देखिए हमारा साइड वाली तो अंदर चले ही जाएगी सिलाई में तो हमें यहाँ से स्टार्ट करना है लगाना। देखिए हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं गोटा पट्टी को लगाना और आप इस तरह से लगाएँ कि जॉइंट उसके नीचे आ जाएँ। देखिए इस तरह से हम इसमें एंड तक लगा लेते हैं। तो ऐसा आपको बाकी की दो लाइनों में भी करना है, कॉर्नर वाली आपको छोड़ देना है क्योंकि वो अंदर सिलाई में चले जाएगी। तो देखिए इस तरह से हमने बाकी की दो लाइनों में भी लगा लेना है। तो देखिए हमने इस तीनों लाइनों को रेडी कर लिया। अब हम इसको अपोजिट साइड से भी इस तरह लगाएँगे तो इसमें क्रॉस पैटर्न बन जाएगा। तो देखिए यहाँ पे भी हम इस तरह से इसमें जोड़ रहे हैं कि जो जॉइंट है उसके बिल्कुल ऊपर ये गोटा पट्टी लगे और वो दिखाई ना दे। तो इसको भी आप एंड तक इसी तरह से इसमें जोड़ लें। तो देखिए जोड़ने के बाद ही हमारा पूरा फाइनल लुक इस तरह का लग रहा है। तो चलिए इसके आगे की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। देखिए जो ब्लैक कपड़ा हमने लिया था, इसकी हमने एक साइड से लंबाई बीस इंच ली थी। तो उसी साइड से हमको इस तरह से इसमें डबल फोल्ड कर लेना है। इसके बाद हमें इसमें निशान लगाना है नीचे से। देखिए हम नीचे से निशान लगाना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हमें चौदह इंच पे निशान लगाना है। इस तरह से हम चौदह इंच नाप लेंगे। तो देखिए इसके बाद हमें इस तरह से इसको काट लेंगे। इसके बाद हमें हमारी चेन लेना है और चेन को भी हम फिक्स पंद्रह इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद हम इसमें निशान लगाकर इसको कट कर लेंगे। तो ये कट करने के बाद अब हम इसको फैब्रिक में जोड़ेंगे। तो देखिए हमने ऊपर वाला जो छोटा फैब्रिक था वो ले लिया है। इसका हमने सेंटर पॉइंट निकाल लिया और सेम हमने चैन का भी सेंटर पॉइंट निकाल लिया है। अब देखिए आपको इस तरह से इस फैब्रिक को रखना है और चेन को नीचे रखना है इस तरह से और यहाँ से हमें सिलाई डाल लेना है। दोनों सेंटर पॉइंट को आप अच्छे से मैच कर लें। अब देखिए ये सिलाई हम इसमें इस तरह से इसको जमा कर डाल लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा फैब्रिक बच रहा है तो इसको आप बचने दें और सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड से भी जोड़ लेंगे इसको। तो देखिए हमने एक साइड से इसको कंप्लीट जोड़ लिया है। अभी हमको इस पर ऊपर से सिलाई डालना है। तो इस तरह से आप इस पर एक सिलाई डाल लें ऊपर से ताकि ये चेन अच्छे से दब जाए। अब सेम प्रोसेस हमको जो हमने बड़ा पीस लिया था उसमें करना है। आप इसका सेंटर पॉइंट मिलाएँ और चेन का भी सेंटर पॉइंट मिलाएँ उस तरह से इसमें सिलाई डाल लें। तो देखिए यहाँ से हमने सिलाई डाल ली है। इसको भी हम इधर से सिलाई डाल लेंगे इसमें और इसकी भी हम ऊपर से सिलाई डाल लेंगे। अगर आपको फिटेड बेडशीट बनाना सीखना है या फिर आपको सोफ़ा कवर बनाना सीखना है, मैंने आई बटन और डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं।
तो
आप मेरे चैनल पे भी जाके वीडियोस को चेक कर सकते हैं, आपको और भी इस तरह के काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग वीडियो मिल जाएंगे। इस तरह से हमने इसमें दूसरी साइड से भी ऊपर सिलाई डाल ली है। आज मैं आपको एक बहुत अच्छी टेक्निक बताने वाली हूँ चेन को छुपाने की। तो देखिए हमको इस तरह से हमारा कपड़े को रखना है। अभी आपको याद होगा हमने ढाई इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था। तो देखिए उस कपड़े को हमको इस तरह से फोल्ड करना है, देखिए इस तरह से, और यहाँ से हमको सिलाई डालना स्टार्ट करना है। इस तरह से हम इसमें नीचे दबाएंगे और इस तरह से हम साइड में ले जाएंगे। तो चलिए मैं एक बार इसको आपको प्रॉपर निशान लगा के बता देती हूँ। हमको हमारा कपड़े को इस तरह से रखना है और यहाँ से हमने डेढ़ इंच पे इसमें एक सीधी लाइन खींच दी है जो हमारा छोटा वाला साइड था वहाँ से। अब देखिए इस डेढ़ इंच को आपको इस तरह से इस पर रखना है और ये जो हमारा दूसरा साइड का फैब्रिक है इसके ऊपर आना चाहिए कॉर्नर से, और यहाँ से हमको सिलाई डालना स्टार्ट करना है इसमें। देखिए इसके फैब्रिक के हमने ऊपर रखा है और यहाँ से हम अच्छे से इसमें सिलाई डाल लेंगे। देखिए यहाँ से हमने सिलाई डालना स्टार्ट किया। पंद्रह इंच की चेन रखी थी तो उस चेन से हमको बिल्कुल इस तरह से लेना है कि चेन इसमें दब जाए। देखिए यहाँ से हम इस सिलाई को मोड़ लेंगे तो इसके नीचे देखिए चेन आ रही है, तो यहाँ से हम इसमें अच्छे से प्रॉपर सिलाई डालेंगे। और इसके बाद देखिए हमारा चेन का नीचे वाला कपड़ा रहता है वो इसके नीचे आ रहा है। इस तरह से हम इसमें एंड तक सिलाई डाल लेंगे। चेन बीच में है देखिए इस कपड़े के, जो हमारा साइड वाला कपड़ा रहता है वो आ रहा है इसमें। तो यहाँ से हम एंड तक सिलाई डालेंगे इसमें, जहाँ तक चेन आ रही है वहाँ तक, यहाँ तक। और फिर से हमने यहाँ पे मार्क कर लिया है और फिर से हम इस तरह चेन को मिलाएंगे और यहाँ से आपको दोनों चेनों को अच्छे से पास पास करके इसमें भी सिलाई डाल लेना है। यहाँ से फिर से हमने कपड़े को नीचे दबाया है बड़े वाले साइड से, हमने सिलाई डाल ली है। तो देखिए चेन को आप इस तरह प्रॉपर खोल सकते हैं और ये शो भी नहीं हो रही है। चलिए तो हमने ये हमारा बैक साइड का फैब्रिक लिया है और इसके ऊपर हमने इस तरह से हमारे फ्रंट साइड के फैब्रिक को उल्टा रख लिया है। अभी देखिए यहाँ पे हमें कॉर्नर से सिलाई डालना है। हमने जो हमारा कलरफुल फैब्रिक जोड़ा था उसकी हमें सिलाई दिख रही होगी, हमने जो फॉर्म के साथ जोड़ी है, तो उससे थोड़ा सा साइड से आप पूरे चारों कॉर्नर से सिलाई डाल लें ताकि उसमें फैब्रिक भी अच्छे से दब जाए।
आप चाहो तो इसकी पहले कटिंग भी कर सकते हो, लेकिन मैंने कटिंग नहीं की है, क्योंकि कभी-कभी क्या है हमारा कपड़ा भी खिसक जाता है, इस वजह से मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया है। तो देखिए यहाँ से हम इस पर चारों साइड से सिलाई डाल लेंगे। तो सिलाई डालने के बाद चलिए हम इसको सीधा भी करके देख लेते हैं कैसा लग रहा है। तो देखिए चेन को आप इस तरह से यहाँ से लगा सकते हैं और ये फ्रंट साइड से कुछ ऐसा लुक दे रहा है। तो देखिए फ्रंट साइड से कितना अच्छा लग रहा है ये। और देखिए इसके बैक साइड से हमने जो इसमें अस्तर लगाया था वो दिख रहा है और इसके बीच में हमारी फॉर्म है। और आप इस चेन को इस तरह से लगा सकते हैं और ये चेन भी देखिए बिल्कुल शो नहीं हो रही है। तो चलिए इस cushion cover की ब्यूटी को हम और इन्हेंस करते हैं। तो हम इसके लिए टेजल्स बनाने वाले हैं और इसके चारों साइड हम लगाने वाले हैं वो। तो चलिए सीखते हैं हम टेजल्स कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए हमको चाहिए रहेगी सिज़र, ऊन, एक कॉन्ग और एक माचिस का बॉक्स। सबसे पहले आप इस तरह से माचिस के बॉक्स पे ऊन ले लें और इसको हम यहाँ से काट लेंगे। अभी हम इस ऊन को इसमें पचास बार लपेटेंगे इस तरह से। तो चलिए हम लपेट लेते हैं। देखिए हमने इसको फिफ्टी बार लपेट लिया है इस पर। अब हमें इसे नीचे से कट कर देना है। अभी देखिए जो हमने इस पर ऊपर ऊन लिया था उसमें हमें इस तरह से इसमें एक टाइट गांठ लगानी है। उसके बाद हम इसे माचिस बॉक्स में से निकाल लेंगे इस तरह से। तो इसके बाद देखिए हमें इस तरह से इसको पकड़ना है और दूसरे ऊन से हमें इस तरह से इसमें लपेटना है और फिर से हमें इसमें अच्छे से एक गांठ लगा देना है। लगाने के बाद सिज़र की हेल्प से हम इसको नीचे से इस तरह से कट कर लेंगे। तो कट करने के बाद कॉन्ग की हेल्प से हम इस तरह से इसमें अच्छे से इसके रेशो को अलग-अलग कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से करने के बाद हम इसमें एक बार फिनिशिंग से इसको कट करेंगे। तो देखिए हमारी लटकन रेडी है। तो ऐसे आपको टोटल सिक्सटीन लटकनों को रेडी करना है। चलिए इन लटकनों को आप cushion cover में लगाते हैं। तो देखिए हर जॉइंट पे हम एक लटकन को लगाएंगे इस तरह से। तो इनको हम अभी धागे की हेल्प से टक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ से हम चेन ओपन कर रहे हैं और यहाँ से हम हमारी सुई को निकाल रहे हैं बाहर की साइड और यहाँ से हम इस टेजल्स में भी इसको जॉइंट कर लेंगे और इसमें हम अच्छे से इसको टक कर देंगे ताकि ये इजीली निकले ना। तो चलिए इसको हम टक कर लेते हैं। देखिए इसको हमने इसमें टक कर लिया अच्छे से और ये इस तरह से लग रही है। तो बाकी के भी लटकन हम इसमें लगा लेंगे। तो देखिए इस साइड के हमने पूरी लटकन लगा ली है। सेम इसी तरह से हम बाकी के तीन कॉर्नर्स में भी लगा लेंगे। तो देखिए cushion cover के चारों साइड हमने लटकन लगा ली है और ये हमारे cushion cover का फाइनल लुक। तो देखा आपने कुछ बचे हुए कपड़ों से हमने कितना सुंदर cushion cover बनाया है। आप भी इसको घर पे इजीली बना सकते हैं। एक बार हम इसको कुशन में डालकर और बता देते हैं। तो देखिए कुशन में डालने के बाद ही कुछ इस तरह का लुक देगा। आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी आप दबा लें ताकि इस तरह की और भी वीडियो आप आने वाले समय में देखते रहें।